हेलो दोस्तों दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं टॉप थ्री इंडेक्स फंड के बारे में। तो दोस्तों सबसे पहले हम ये बात कर लेते हैं कि इंडेक्स फंड होते क्या हैं। तो दोस्तों index funds वो फंड्स होते हैं जो किसी भी इंडेक्स को पकड़ते हैं और उस इंडेक्स में जितनी कंपनीज जिस भी प्रोपोर्शन में होती है वो अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर लेते हैं। यहाँ पर आपको याद रखना है कि कोई भी यहाँ पर फंड मैनेजर अपना दिमाग लगाकर किसी कंपनी के फ्यूचर पर्सपेक्टिव को देखकर यहाँ पर कोई कंपनी को अपने पोर्टफोलियो में ऐड या डिलीट नहीं करता है। यहाँ पर सिंपली एक इंडेक्स को फॉलो किया जाता है कि उसमें जितनी भी कंपनीज हैं जिस भी प्रोपोर्शन में है उसको अपने पोर्टफोलियो में फंड मैनेजर ऐड करके रख लेता है। इंडेक्स फंड इन्वेस्टिंग को आप पैसिव इन्वेस्टिंग के नाम से भी यहाँ पर जानते हैं। अब दोस्तों बात आती है कि इंडेक्स फंड में इन्वेस्ट करते हुए आपको किन चीज़ों का ख्याल रखना है। तो दोस्तों आपको दो चीज़ों का हमेशा ख्याल रखना है, उसकी एक्सपेंस रेशो क्या है और उसका ट्रैकिंग एरर क्या है जो वो किसी भी इंडेक्स को फॉलो करते हुए दे रहा है। यही दो चीज़ें हैं जो एक इंडेक्स फंड की रिटर्न्स को डिफाइन करने वाली है। एक कि वो कितनी एक्सपेंस रेशो आपसे चार्ज कर रहा है और दूसरा कि वो ट्रैकिंग एरर उस इंडेक्स को फॉलो करने में दे रहा है। अब दोस्तों बात आती है कि किस टाइप के इन्वेस्टर्स को इंडेक्स फंड के थ्रू इन्वेस्ट करना चाहिए। तो दोस्तों मैं ऐसा मानता हूं कि अगर आप एक एक्टिव मैनेज फंड में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आपको रेगुलरली उसको ट्रैक करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। हर एक डेढ़ साल में आपको इसकी परफॉर्मेंस को ट्रैक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। तो अगर आप वो चीज़ नहीं करना चाहते, आप उस टाइप के इन्वेस्टर्स हैं जो एक बार किसी फंड में पैसा लगाकर भूल जाना चाहते हैं, तो आपके लिए पैसिव इन्वेस्टमेंट का तरीका यानी कि इंडेक्स फंड के थ्रू इन्वेस्ट करना बेटर ऑप्शन है। और दोस्तों मैं ऐसा मानता हूं कि अगर आप इंडेक्स फंड में इन्वेस्ट भी करना चाहते हैं तो लार्ज कैप कैटेगरी के जो index funds हैं वो एक बेटर ऑप्शन है, क्योंकि दोस्तों स्मॉल कैप और मिड कैप कंपनीज में रिटर्न अच्छी जनरेट करने के लिए एक एक्टिव मैनेज फंड का होना बहुत जरूरी है आपके पोर्टफोलियो में। तो आइए दोस्तों अब देख लेते हैं वो कौन से टॉप थ्री index funds हैं जो अभी अच्छा कर रहे हैं लार्ज कैप कैटेगरीज में।
तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करने वाले हैं Nifty 50 इंडेक्स के बारे में। तो दोस्तों अगर हम पहले सेक्टर वाइज इसकी एलोकेशन यहाँ पर देखते हैं तो यहाँ पर सबसे ज्यादा जो एलोकेशन है वो फाइनेंशियल सेक्टर का यहाँ पर आपको दिख रहा है 36% के आसपास। उसके अलावा टेक्नोलॉजी सेक्टर में भी अच्छा खासा यहाँ पर एलोकेशन है 17% के आसपास। वहीं एनर्जी सेक्टर में 14%, एफएमसीजी सेक्टर में 8% और ऑटोमोबाइल सेक्टर में 5% एलोकेशन यहाँ पर दिख रहा है। तो यहाँ पर आपको ये जो पांच सेक्टर हैं इसमें मेजर एलोकेशन Nifty 50 का देखने को मिल रहा है और इन सेक्टर्स पे बहुत ज्यादा डिपेंड करता है कि Nifty 50 आगे आने वाले टाइम में कैसा परफॉर्म करने वाला है। वहीं दोस्तों अगर हम टॉप फाइव कंपनीज पे यहाँ पर बात करते हैं तो सबसे ज्यादा एलोकेशन रिलायंस इंडस्ट्रीज का है टेन परसेंट के आसपास। वहीं एचडीएफसी बैंक का भी नाइन पॉइंट फाइव परसेंट के आसपास यहाँ पर एलोकेशन आपको दिख रहा है। उसके अलावा इंफोसिस में एट पॉइंट फाइव एट और एचडीएफसी में भी सिक्स पॉइंट फाइव फोर परसेंट यहाँ पर आपको एलोकेशन देखने को मिल रहा है। उसके अलावा ICICI bank, TCS, Kotak Mahindra bank, HUL, Axis bank और एलएनटी जैसी कंपनीज यहाँ पर आपको इसके टॉप टेन के पोर्टफोलियो में दिख रही हैं। तो दोस्तों जो Nifty 50 इंडेक्स होता है उसमें टोटल 50 लार्ज कैप कंपनीज होती हैं, लेकिन उन 50 लार्ज कैप कंपनीज में से ये जो टॉप टेन कंपनीज है ये काफी अच्छा खासा एलोकेशन रखती है। तो इन टॉप टेन कंपनीज के चलने ना चलने पे बहुत ज्यादा डिपेंड करता है कि nifty कैसा परफॉर्म करने वाला है। अब दोस्तों बात आती है कि अगर आपको nifty फिफ्टी इंडेक्स फंड लेना है तो आपको कौन सा फंड यहां पर लेना पड़ेगा। तो उसके लिए दोस्तों अगर हम डिटेल में देखते हैं कि जितने भी इंडेक्स फंड अभी चल रहे हैं nifty फिफ्टी के, उन्होंने कैसा परफॉर्म किया है, तो यहां पर सबसे पहले अगर हम nifty फिफ्टी इंडेक्स की बात करें तो इसने पांच सालों में 4.22% की रिटर्न दी है। और अगर हम एक साल में देखते हैं तो 43.22% की रिटर्न nifty फिफ्टी ने जनरेट की है। और अगर हम पिछले एक साल में सबसे अच्छा परफॉर्म करने वाला इंडेक्स फंड देखते हैं तो यूटीआई Nifty इंडेक्स फंड सबसे अच्छा परफॉर्म कर रहा है, 42.94% की रिटर्न इसने दी है। उसके अलावा दोस्तों एचडीएफसी इंडेक्स फंड भी काफी अच्छा परफॉर्म कर रहा है, इसने भी 42.88% की रिटर्न दी है। लेकिन दोस्तों अगर हम एक्सपेंस रेशो यहां पर देखते हैं तो सबसे अच्छी एक्सपेंस रेशो मोतीलाल ओसवाल के फंड की दिख रही है 0.1%। लेकिन दोस्तों मैं हमेशा आपको बताता आया हूं कि इंडेक्स फंड में इन्वेस्ट करते हुए आपको सिर्फ एक्सपेंस रेशो नहीं देखनी होती, आपको यह भी देखना जरूरी हो जाता है कि ट्रैकिंग एरर वो फंड कितना दे रहा है। तो यहां पर सबसे अच्छे return UTI Nifty index fund की दिख रही है, हालांकि उसकी जो एक्सपेंस रेशो है वो सबसे कम नहीं है। एचडीएफसी इंडेक्स फंड भी काफी अच्छा परफॉर्म यहां पर कर रहा है अगर हम यहां पर nifty फिफ्टी के इंडेक्स फंड्स की यहां पर बात करते हैं। वहीं दोस्तों अगर हम पांच सालों में देखते हैं तो आईडीएफसी nifty फंड ने सबसे अच्छी रिटर्न दी है Nifty इंडेक्स फंड में। अब आइए दोस्तों दूसरे इंडेक्स पे हम लोग चलते हैं, ये भी बहुत फेमस इंडेक्स है सेंसेक्स इंडेक्स। लेकिन सेंसेक्स इंडेक्स में 30 कंपनीज होती है, वहीं जो nifty इंडेक्स है उसमें 50 कंपनीज होती है। ये डिफरेंस आपको जरूर याद रखना बहुत जरूरी हो जाता है। अब अगर हम इसके सेक्टर वाइज एलोकेशन पे यहां पर बात करते हैं तो उसने फाइनेंशियल सेक्टर में 41% के आसपास पैसा लगाया हुआ है और टेक्नोलॉजी सेक्टर में 19% के आसपास। उसके अलावा एनर्जी, एफएमसीजी और कंस्ट्रक्शन सेक्टर में इसने अपनी मेजर एलोकेशन यहां पर दिख रही है। तो दोस्तों यहां पर अभी आपको देखने को वही चीज मिल रही है कि मेजर सेक्टर जो है वो यहां पर कॉमन है nifty फिफ्टी और सेंसेक्स के। और दोस्तों अगर हम यहां पर टॉप टेन कंपनीज देख लेते हैं एक बार सेंसेक्स इंडेक्स की, तो यहां पर भी सबसे ज्यादा एलोकेशन रिलायंस इंडस्ट्रीज का ही है 12% के आसपास। उसके अलावा एचडीएफसी बैंक यहां पर 10.5% की एलोकेशन रख रहा है। उसी तरह दोस्तों Infosys, HDFC, ICICI bank, TCS, Kotak Mahindra bank, Hindustan Lever, Axis bank और एलएनटी जैसी कंपनीज यहां पर आपको टॉप टेन में दिख रही हैं। तो दोस्तों टॉप टेन कंपनी अगर हम nifty फिफ्टी और सेंसेक्स की देखते हैं तो दोनों की यहां पर सेम आपको दिख रही है, ज्यादा फर्क बस एलोकेशंस का है थोड़ा बहुत, लेकिन यहां पर भी वही है कि ये जो सेंसेक्स इंडेक्स की टॉप टेन कंपनीज है वो मेजर पार्ट यहां पर आपका रखती है। दोस्तों यहां पर अगर हम सेंसेक्स इंडेक्स के टॉप फंड्स को यहां पर देखते हैं तो सेंसेक्स इंडेक्स ने पिछले पांच सालों में 14.75% की रिटर्न दी है। वहीं अगर हम टॉप इंडेक्स देखते हैं तो एचडीएफसी इंडेक्स सेंसेक्स फंड ने पिछले एक साल में सबसे अच्छी रिटर्न यहाँ पर जनरेट करके दी है 39.69%। वहीं पांच सालों में भी HDFC index Sensex fund ने ही सबसे अच्छी रिटर्न जनरेट की है 14.36% की। तो यहाँ पर अगर हम सेंसेक्स इंडेक्स फंड देखते हैं तो HDFC index fund सबसे अच्छी रिटर्न देने वाला फंड यहाँ पर हमें दिख रहा है और इसकी जो एक्सपेंस रेशियो है वो 0.2% की चल रही है। अब दोस्तों ये सवाल मेरे पास कई बार आता है कि क्या वो nifty इंडेक्स और सेंसेक्स इंडेक्स दोनों के फंड को अपने पोर्टफोलियो में लोग ऐड कर सकते हैं या नहीं कर सकते, या करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों अगर हम यहाँ पर पोर्टफोलियो ओवरलैपिंग देखते हैं तो आपको एक चीज समझनी है कि सेंसेक्स में जितनी कंपनीज हैं वो सारी कंपनीज nifty में भी मौजूद हैं। तो यहाँ पर अगर आप इन दोनों index funds को अपने पोर्टफोलियो में ऐड करते हैं तो आपको कोई एक्स्ट्रा डाइवर्सिफिकेशन यहाँ पर नहीं मिल रही है, क्योंकि 30 कंपनी तो इनमें दोनों में कॉमन है। तो ये चीज आपको हमेशा याद रखनी है अगर आप इन दोनों फंड्स में अप्लाई करने के बारे में सोच रहे हैं। और दोस्तों एक चीज और, अगर हम रिटर्न की भी बात करते हैं सेंसेक्स इंडेक्स की और nifty 50 इंडेक्स की, तो उन्होंने रिटर्न भी लगभग सेम दिया अगर हम 10 सालों में और 5 सालों में देखते हैं। तो आपको ये चीजों का ध्यान रखना है अगर आप इन दोनों फंड्स को ऐड करने का सोच रहे हैं। लगभग सेम रिटर्न ये दोनों इंडेक्स दे रहे हैं और लगभग सेम कंपनीज यहाँ पर इन दोनों के इंडेक्स में आपको दिख रही है। बस फर्क यहाँ पर यह आ जाता है कि जो nifty 50 इंडेक्स है उसमें 50 कंपनीज हैं और सेंसेक्स इंडेक्स में 30 कंपनीज हैं। तो अगर आप एक कंसंट्रेटेड पोर्टफोलियो लेना चाहते हैं तो आप सेंसेक्स इंडेक्स ले सकते हैं, और अगर आप 50 कंपनीज का पोर्टफोलियो लेना चाहते हैं तो आप nifty 50 ले सकते हैं। रिटर्न के मामले में आप देख सकते हैं यहां पर दोनों फंड लगभग सेम है। तो दोस्तों अब जिस तीसरे इंडेक्स के बारे में हम बात करने वाले हैं वो भी एक लार्ज कैप कंपनीज का इंडेक्स है। तीसरा इंडेक्स आ जाता है Nifty Next 50 index. अब दोस्तों अगर मैं इस इंडेक्स का आपको थोड़ा बैकग्राउंड यहां पर बताऊं तो nifty 100 इंडेक्स की जो 100 कंपनीज होती हैं उसमें से फर्स्ट 50 कंपनीज चली जाती है आपकी nifty 50 इंडेक्स में, और उसके अलावा जो आपकी 50 कंपनीज बच जाती है वो आ जाती है आपकी Nifty Next 50 इंडेक्स में। तो यानी कि nifty 50 इंडेक्स से कंप्लीटली अलग 50 कंपनीज यहां पर होती है। तो ये वाली 50 कंपनीज आपको nifty 50 इंडेक्स या सेंसेक्स इंडेक्स के साथ अगर आप ऐड कर लेते हैं तो आपको एक अच्छा खासा डाइवर्सिफिकेशन मिल जाता है लार्ज कैप कंपनीज का। और दोस्तों सेक्टर वाइज भी इसका एलोकेशन जो है वो काफी डिफरेंट है। हेल्थ केयर सेक्टर में 18%, वहीं सर्विस सेक्टर में इसने 14% के आसपास यहां पर एलोकेशन है। उसी तरह एफएमसीजी में भी 14% एलोकेशन है, वहीं फाइनेंशियल और एनर्जी सेक्टर में 9% के आसपास एलोकेशन है। वहीं हमने सेंसेक्स और nifty 50 इंडेक्स में देखा था कि वहां पर 40% जो एलोकेशन था वो सिर्फ फाइनेंशियल सेक्टर को था और टेक्नोलॉजी सेक्टर को भी 15 टू 18% के आसपास एलोकेशन था। वहीं यहां पर आपको टॉप 5 में टेक्नोलॉजी सेक्टर नहीं दिख रहा है और फाइनेंशियल सेक्टर का जो एलोकेशन है वो सिर्फ 9% के आसपास है।
तो ये वाला इंडेक्स फंड आपको nifty फिफ्टी और सेंसेक्स इंडेक्स फंड के साथ एक अच्छा खासा डाइवर्सिफिकेशन यहाँ पर दे देता है। अब दोस्तों अगर हम इसकी टॉप टेन कंपनीज यहाँ पर देखते हैं तो आपको देखने को मिल रहा है कि यहाँ पर बहुत ज्यादा एलोकेशन किसी एक या दो कंपनीज को नहीं है और टॉप टेन की सारी कंपनीज को लगभग थ्री परसेंट की यहाँ पर एलोकेशन दिख रही है। इन्फो एज, अदानी ग्रुप की कंपनीज भी यहाँ पर आपको दिख रही है। उसके अलावा आईसीआईसी लॉम्बार्ड, डाबर इंडिया जैसी कंपनीज यहाँ पर दिख रही हैं। तो यहाँ पर आपकी जो डाइवर्सिफिकेशन है वो ज्यादा मिल जाती है, आपको ये चीज याद रखनी है। और ये जो लार्ज कैप कंपनीज है ये सारी वैसे मोस्टली लार्ज कैप कंपनीज है, लेकिन फिर भी यहाँ पर जो उनकी मार्केट कैप है उसमें अभी और ग्रोथ का बहुत ज्यादा स्कोप होता है। तो यहाँ पर रिटर्न ज्यादा मिलने के थोड़े चांसेस ज्यादा होने की पूरी उम्मीद रहती है, लेकिन ये वाला जो इंडेक्स है ये वॉलेटाइल भी अकॉर्डिंगली ज्यादा रहता है। अब दोस्तों अगर हम Nifty Next फिफ्टी के टॉप फाइव फंड्स देखते हैं तो यहां पर भी सबसे अच्छी रिटर्न जो दे रहा है वो UTI Nifty next fifty index दे रहा है 14.64% के आसपास। वहीं अगर हम पांच सालों में देखते हैं तो पांच सालों में ICICI Prudential Nifty next 50 index ने 12.46% के आसपास की रिटर्न दी है। अब दोस्तों यहां पर बस एक चीज जो मुझे यहां पर लगती है वो ये लगता है कि एक्सपेंस रेशियो जो Nifty Next 50 इंडेक्स के सभी फंड्स के वो एक थोड़ा हायर साइड पे है। तो दोस्तों एक चीज आपको हमेशा याद रखनी है, अगर आप इंडेक्स फंड में इन्वेस्ट करना चाहते हो कि सिर्फ आपको एक्सपेंस रेशियो देखकर इन्वेस्ट नहीं करना है। एक्सपेंस रेशियो भी इंपॉर्टेंट होती है, लेकिन लेकिन उसके साथ ट्रैकिंग एरर भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। जैसे कि आपने इस वीडियो में भी देखा है कि जितने भी फंड्स अभी टॉप पे हैं उनकी एक्सपेंस रेशियो सबसे कम नहीं है। तो इंडेक्स फंड को लेते हुए दोस्तों इन सब बातों का आप जरूर ख्याल रखें। मेरी तरफ से दोस्तों आज इस फंड पर बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो उसे लाइक और शेयर जरूर कर दें। धन्यवाद।